नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे यूपी ट्रिपल एससी lekhpal की जो भर्ती होनी है वहां पर किस प्रकार के स्टूडेंट को लिया जाएगा, गुना पे आधारित बुलाया जाएगा या परसेंटाइल के आधार पर बुलाया जाएगा। तो देखिए दोस्तों, हम एक बात आपको क्लियर कर देते हैं कि यहाँ पर जो वैकेंसी होगी गुना पे आधारित नहीं बुलाया जाएगा, परसेंटाइल के आधार पर बुलाया जाएगा, वो भी कैटेगरी वाइज। अगर यहाँ पर गुना पे आधारित अगर बुला लिया जाता है तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिनके नंबर बहुत ज़्यादा होंगे और बहुत वही सिलेक्ट हो पाएंगे, बाकी सबके सब बाहर हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए lekhpal की वैकेंसी कोई हर साल तो आती नहीं, जाने कितने दिनों बाद वैकेंसी आ रही है। पीईटी एग्जाम भी पहली बार हुआ है, इसमें बहुत सारे लोगों को अभी जानकारी भी नहीं थी कि पेपर कैसा होगा, किस तरीके से होगा। और यहाँ पर आयोग ने भी पहले से डिसाइड नहीं किया है कि आप आपके इतने नंबर अगर आप होंगे तो आप क्वालिफाई होंगे, क्योंकि इसका नंबर तो जोड़ना नहीं है पीईटी में, ये क्वालिफाई नेचर का है। इन्होंने कोई क्राइटेरिया भी डिसाइड नहीं किया कितने परसेंट होगा। अब जैसे यूपी टेट का एग्जाम होता है टीचर के लिए, सुपर टेट के लिए, तो आप सभी को पता होगा कि जनरल कैंडिडेट के लिए डेढ़ सौ में से नब्बे नंबर लाने होते हैं, जो कि सिक्सटी परसेंट होते हैं। ओबीसी की अगर हम बात करते हैं, एस सी एस टी की, तो बयासी नंबर होते हैं। तो इसी प्रकार देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर जो परसेंटाइल आपको एक नया ऑप्शन दिया गया है उसी के आधार पर बुलाया जाएगा। अगर गुना पे आधारित बुलाएंगे ना तो आप समझ लीजिएगा कि बहुत सारे लोग इससे बाहर हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ हम क्लियर कर दे रहे हैं, और जब कैटेगरी वाइज बुलाएंगे तो हो सकता है ओबीसी का और कम चला जाए, जनरल का थोड़ा ज़्यादा जाएगा। तो यहाँ पर जिनके सिक्सटी परसेंट से ऊपर भी अगर परसेंटाइल बन रहे हैं ना, तो उन्हें भी मौका मिल सकता है। आप अभी से बिल्कुल निराश मत होइए कि मेरे नंबर कम है और होगा कि नहीं होगा। देखिए, जब तक कोई चीज़ फाइनल क्लियर ना हो जाए, अभी सब पूरा डाउटफुल है, अभी कुछ भी नहीं पता है कि क्या किस तरीके से ये पीटी को lekhpal के लिए एलिजिबल करेंगे। हाँ, ये तो पता है कि यहाँ पर परसेंटाइल के आधार पर बुलाया जाएगा, लेकिन कितने परसेंटाइल के बुलाया जाएगा ये अभी क्लियर नहीं है। जब तक क्लियर न हो जाए आप तैयारी बंद मत करिए, तैयारी बराबर करते रहिए। और जैसे ही आपका पेपर की नोटिफिकेशन lekhpal की है और भी जो एग्जाम होने हैं पीईटी के माध्यम से, ठीक है ना, आप बिल्कुल तैयारी करते रहिए। और जैसे ही देखने का आपको देखने को देखिए कुछ भी अपडेट मिलेगा ना, तो वहाँ पर इतना मान लीजिए कि कम नंबर वालों को भी मौका मिल सकता है, ठीक है ना। जिनके अधिक नंबर है वो तो श्योर हैं ही, लेकिन कम नंबर वालों को भी मौका मिल सकता है। तो इसलिए आप दोस्तों बिल्कुल घबराइए मत, क्योंकि बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं कि सर मेरे नंबर कम है, मेरा होगा कि नहीं होगा। मैं हम दिन भर यही देखते रहते हैं। तो आप बिल्कुल निराश मत होइए, ठीक है ना, डिमोटिवेट मत होइए, अपना मोरल डाउन मत करिए, कंटिन्यू पढ़ाई को, स्टडी को अपना जारी रखिए, ठीक है ना। और देखिएगा कि यहाँ पर आपको परसेंटाइल के आधार पर ही आपको बुलाया जाएगा, ठीक है ना। चलिए, इसके अलावा और कोई भी सवाल वगैरह हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।